हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, आज आप सभी के साथ मैं शेयर करने वाली हूँ विंटर स्पेशल chicken tikka kebab. वो भी मैं आपको चूल्हे पे लगाऊंगी। जो हम लोग आग जलाते हैं ना सर्दियों में गर्माहट लेने के लिए, उसी आग पे मैं आप सभी के साथ बिल्कुल भी परफेक्ट और ऑथेंटिक तरीके से chicken tikka kebab with mixed veg की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। I hope आपको ज़रूर पसंद आए। तो ये कुछ चीज़ें मैंने ली है, बोनलेस चिकन मैंने लिया है और बोन विथ बोन भी चिकन लिया है मैंने, आलू लिए हैं, शिमला मिर्च लिए हैं, प्याज इस तरह से कट कर लिए हैं। उसके बाद ये देखिए बोन वाले चिकन है। उसके बाद सबसे इम्पॉर्टेंट अच्छा फ्लेवर लाने के लिए मैंने इसमें शलजम भी ऐड किया है, जो कि बहुत ही हेल्दी है। सर्दियों के मौसम में ही मोस्टली शलजम मिलता है, तो इसका अच्छे से यूज़ करना ज़रूरी है। अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देना है। तीखे के अकॉर्डिंग हरी मिर्च का पेस्ट हमें ऐड कर देना होगा। उसके बाद तीखे के लिए आप अपना टेस्ट के अकॉर्डिंग मिर्ची कम ज़्यादा एडजस्ट कर सकते हैं। नमक ऐड करना है। उसके बाद इसमें ऐड करना है रेड चिली पाउडर, ये तीखी वाली लाल मिर्ची है। हल्दी पाउडर ऐड करना है। उसके बाद आपको ये roasted गरम मसाला पाउडर है, उसे ऐड कर देना है। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी आपको roasted ज़ीरा पाउडर और सबसे इम्पॉर्टेंट नींबू का रस। तो आधा से ज़्यादा मतलब 75% एक नींबू का पार्ट मैंने यूज़ कर लिया है। बहुत ही रसीले नींबू हैं, तो अपने हिसाब से आप नींबू का रस यूज़ कीजिएगा। और ये है सरसों का तेल, दो बड़े चम्मच मैंने ऐड किया है। अब फ्रेंड्स, इन सभी चीज़ों को अच्छे से हमें मिक्स करना होगा। मसाले सभी चीज़ों में अच्छे से मिक्स हो जाने चाहिए ताकि हमारा जो मैरिनेशन हो ना वो बिल्कुल भी परफेक्ट हो। एकदम देसी स्टाइल में हम chicken tikka kebab barbecue पे बनाएंगे। तो चलिए देखिए मैंने किस तरह से आग जला कर रखा हुआ है। सर्दियों के मौसम में फ्रेंड्स ये तो सभी के घरों में जलता ही है आग, और वो एकदम सुकून वाली आपको वो मोमेंट होता है जब आप आग के पास गर्मा गर्म चाय और ये chicken tikka कबाब लेके बैठिएगा तो। और फ्रेंड्स ये देखिए मैंने ये सीख लिया है और इसे ऑयल से मैंने ग्रीस कर दिया है। और एक एक चीज़ें जो भी इंग्रेडिएंट्स मैंने ली है ना, जैसे शलजम है, प्याज है, शिमला मिर्च है, चिकन है, आलू है, तो सभी चीज़ों को बारी बारी से करके डालना है ताकि आपका जो सीख में 10 से 12 आपको स्लाइसेस चले जाने चाहिए ताकि वो अच्छे से परफेक्ट तरीके से हमारा सीख जाएगा। ज़्यादा नहीं डालें, नहीं तो वो अच्छे से नहीं सीख पाएंगे। और एक फ्रेंड सीख पॉइंटर है तो ध्यान से हमें सारी चीज़ों को अच्छे से पिरो लेना होगा। देखिए किस तरह से मैं अच्छे से पिरो दी हूँ और इसे बीच में लेके आ गई हूँ ताकि मैं barbecue पे अच्छे से इसे रख सकूँ। तो तीन सीख मैंने इस तरह से अरेंज कर दिए हैं। देखिए कितने परफेक्ट तरीके से अरेंज हुआ है और ये हमारा आग भी एकदम लहलहाता हुआ जल रहा है। कितना परफेक्ट तरीके से हमारा जल चुका है ये आग। और ये जो आग है ना वो बुझ चुका है। बस ये जो गर्माहट वाली कोयले वाली जो आग है ना वो बहुत देर तक ठहरती है, तो उसी पे मैंने रख दिया है। ऑयल भी मैं बीच बीच में लगाती रहूँगी और परफेक्ट तरीके से हमें इसे पाँच से सात मिनट तक, लगभग दस मिनट तक अगर बहुत ही अच्छे से आपको सेकना हो ना, आठ से दस मिनट लगेंगे और ये परफेक्ट तरीके से आपको हमारा chicken tikka कबाब सिक जाएगा एकदम। जब तक ये रेड रेड नहीं हो जाते हैं ना ओवरऑल चारों तरफ से, तब तक हमें इसे अच्छे से घुमाते हुए सेक लेना होगा। बीच में ऑयलिंग करना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो वो ड्राई हो जाएंगे, जूसी नहीं लगेंगे। तो, तो फ्रेंड्स, एक बैच हमारा अच्छे से आपको सिक चुका है और ये एक बैच सेकने में मुझे आठ से नौ मिनट लगे हैं। देखिए एक प्लेटर मैंने रेडी किया है जिसमें ये बिहारी चिकन ग्रेवी है, राइस है एंड ये परफेक्ट सा हमारा chicken tikka kebab with mixed veg है। देखने में ये कितना अमेजिंग एंड एकदम टेम्पटिंग लग रहा है फ्रेंड्स। ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट कीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अब मैं इसे सीख से निकाल लेती हूँ, बहुत ही ईजिली निकल जाता है फ्रेंड्स एंड बहुत ही परफेक्ट तरीके से एकदम जूसी जूसी हमारा chicken tikka कबाब बनकर रेडी है। इसे आप पराठे के साथ, नान के साथ एंजॉय कर सकते हैं और बहुत ही अमेजिंग तरीके से ये बना हुआ है, बहुत ही देसी स्टाइल में, एकदम जूसी है, एकदम सॉफ्ट है और बाहर से एकदम अच्छे से सिका हुआ है परफेक्ट तरीके से। तो एक बैच तो बनकर रेडी है, दूसरे बैच को भी मैंने इसी तरह से पिरो लिया है, अरेंज करके मैंने आग पे रख दिया है सीखने के लिए। और बीच बीच में मैं इसमें ऑयल भी लगाती रहूँगी, बट एक अच्छा सा फ्लेवर देने के लिए ना फ्रेंड्स, मैंने सेकंड वाले बैच में बटर यूज़ किया है, जिससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। और इस पर मैं आपको चिकन लेग पीस भी रोस्ट करूँगी, जो कि मसालेदार चिकन लेग पीस है। इसे मैं अच्छे से रोस्ट कर लूँगी ना और बटर लगा के, तो बिल्कुल भी अमेजिंग वाला टेस्ट आता है। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने एक लेग पीस भी इस पर रख दिया है और दूसरी लेग पीस भी मैं इस पर रख दूँगी। देखिए कितनी अच्छे तरीके से ये एकदम अच्छे से रोस्ट हो रहा है। roasted chicken masala की बात ही कुछ और होती है और उसी तरह से roasted chicken tikka कबाब, वो भी एकदम देसी स्टाइल में जब मिल जाए तो बात ही कुछ और होती है, वो भी सर्दियों के मौसम में। तो फ्रेंड्स मैं इसमें बटर भी यूज़ करूँगी, जिसे एकदम बटरी वाला chicken tikka कबाब हमारा बनकर रेडी हो। ये अमूल का आपको बटर है, इसे मैं इस तरह से लगा दूंगी, नहीं तो मैं एक कटोरी में निकाल लूँगी और उसे अच्छे से मैं मेल्ट करूँगी ताकि बहुत ही ईजिली अच्छे से मैं इस पर लगा सकूँ। तो इस तरह से अच्छे से नहीं लग पाएगा तो आप इसे कटोरी में इस तरह से मेल्ट कर लीजिए उसी आग पर रख के और ब्रश में लगा के इस तरह से आप बटर लगा दीजिएगा, तब हमारा बटरी chicken tikka कबाब रेडी हो जाएगा। और ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही अमेजिंग तरीके से ये लेग पीस भी एकदम रेडी हो रहा है। तो फ्रेंड्स इसी तरह से सर्दियों के मौसम में एकदम बटरी वाला chicken tikka कबाब बनाइए, खाइए, सभी को खिलाइए, इंजॉय कीजिए और ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बिल्कुल भी देसी स्टाइल में। तो फ्रेंड्स मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, हेल्दी रहिए। Bye bye, take care.